फ्रेंड्स, यदि आप business owner, business starter, freelancer या किसी भी फील्ड में अपना बिजनेस रन कर रहे हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा जिसका यूज़ करके आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर पाओगे। फ्रेंड्स, उस सॉफ्टवेयर का नाम है Google data extractor. Google data extractor एक ऐसे सॉफ्टवेयर है जिस सॉफ्टवेयर का यूज़ करके आप वर्ल्ड वाइड में किसी भी लोकेशन, किसी भी एरिया का डेटा ईजिली एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। फ्रेंड्स, आपको लगता होगा कि ये डेटा कहाँ से आता है। ये डेटा वही डेटा होता है कि जब लोग अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो अपने बिजनेस को गूगल पे लिस्ट करते हैं, तो ये सॉफ्टवेयर उसी बिजनेस लिस्टिंग से आपको डेटा एक्सट्रैक्ट करके देता है। लाइक एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे digital marketing agency in India, sorry in Mumbai कर लेता हूँ। That means Mumbai location करके जिन जिन लोगों ने डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी लिस्ट किया हुआ गूगल पे, तो उसका सारा डेटा मुझे उस सॉफ्टवेयर में आ जाएगा। यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पे जैसे brew my idea, social media and digital marketing, that means आप देख सकते हैं यहाँ उसका डेटा अवेलेबल है। तो ये डेटा एक्सट्रैक्ट करके आपको वहाँ उसके सॉफ्टवेयर के डैशबोर्ड में शो हो जाएगा। देख सकते हैं आप किसी भी लोकेशन का निकाल सकते हैं इसी तरह से। जैसे ये लिस्ट होता है तो इसी का डेटा एक्सट्रैक्ट करके आपको मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, इसको कंप्लीट समझने के लिए आपको वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करना पड़ेगा। थोड़ा भी अगर स्किप करेंगे तो वीडियो समझ में नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं कि Google Data Extractor से वर्ल्ड वाइड का डेटा कैसे आप एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। उसके लिए फ्रेंड्स आपको एक लिंक सेंड किया जाएगा, उस लिंक से आप उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करोगे। जैसे इंस्टॉल करोगे यह एक क्रोम एक्सटेंशन रहता है, यहाँ पे आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रोम एक्सटेंशन आपको शो हो रहा है, इस तरह से आपको शो हो जाएगा। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। जैसे इस पर क्लिक करूँगा ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। अभी आपको यहाँ पे गूगल मैप एक्सट्रैक्टर का डैशबोर्ड शो रहा है। अभी मैं इसको डिटेल में बताता हूँ कि कैसे आप इसे डेटा एक्सट्रैक्ट करेंगे। इसे डेटा एक्सट्रैक्ट करने के लिए दो स्टेप्स है। दो स्टेप आप कंप्लीट करेंगे तो डेटा इजीली एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे। बहुत ही ईजी है फ्रेंड्स, इसको यूज़ कोई भी कर सकता है। इसमें आपको दो चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहले कि आपको कीवर्ड्स डालना पड़ेगा। That means आप किस बिजनेस का कीवर्ड डेटा एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं। जैसे मुझे ऑनलाइन सेलर का डेटा चाहिए तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा ऑनलाइन सेलर, कि जिन जिन लोगों ने ऑनलाइन सेलर करके गूगल पे एक्सट्रैक्ट किया है उसका डेटा मुझे चाहिए, तो मैं यहाँ पे वो कीवर्ड्स टाइप कर दूंगा। ठीक है, कीवर्ड टाइप करने के बाद आपको लोकेशन टाइप करना कि आप किस लोकेशन का ऑनलाइन सेलर का डेटा एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं। तो जैसे मुझे इंडिया का चाहिए या मुझे किसी छोटे लोकेशन का चाहिए थाने का, तो मैं थाने यहाँ पे टाइप कर दिया। ठीक है, आप यहाँ पे multiple keyword and multiple location target कर सकते हैं। अभी मैं एक एक करके ही डेटा एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ कीवर्ड लोकेशन टाइप करने के बाद आपको सिंपली स्टार्ट एक्सट्रैक्टिंग पे क्लिक करना है। जैसे स्टार्ट एक्सट्रैक्टिंग पे क्लिक करेंगे, जितना भी डेटा अवेलेबल होगा इस एरिया में ऑनलाइन सेलर का सारा डेटा यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। तो मैं थोड़ा वेट कर लेता हूँ और डेटा एक्सट्रैक्ट होने देता हूँ। फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे 10 डेटा एक्सट्रैक्ट हो चुका है और यहाँ पे आपको इसका स्टेटस भी शो होगा कि progress zero out of one, that means ये पूरा ग्रीन हो जाएगा ये लाइंस। तो आप समझ जाइएगा कि इस एरिया में जितने भी ऑनलाइन सेलर थे उसका सारा डेटा एक्सट्रैक्ट हो चुका है। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो आप इसको स्टॉप कर सकते हैं। इसको जैसे स्टॉप करेंगे यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन शो हो जाएगा। इसको सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। जैसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए सी एस वी फाइल आपको डाउनलोड हो जाएगा। मैं इसको आपको ओपन करके बता देता हूँ। इस पर मैं क्लिक करता हूँ और ये ओपन हो जाएगा। इसको जिस तरह से आपको यूज़ करना है आप इसको यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा डेटा मुझे शो हो रहा है। इसका देखिए keyword online seller, location Thane, उसके कंपनी का क्या नाम है, कंपनी का नेम भी यहाँ पे शो हो रहा है। देखिए company name online super seller, website उसका शो हो जाएगा आपको कि वेबसाइट पेड है या फ्री वेबसाइट है, क्या सारा कुछ आपको शो होगा। उसके बाद उसका फ़ोन नंबर सारा कुछ आपको यहाँ पे शो होगा। ईमेल आईडी उस पर नहीं रहता इसलिए ईमेल आईडी नहीं शो हो रहा। Address, city, state, pin code, rating, review, C सारा कुछ आपको डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। इस डेटा का यूज आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope कि वीडियो आपको अच्छा से समझ में आएगा। फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो में आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। आपका जो भी डाउट होगा मैं आपको सॉल्व कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।